तो question number one 31 से 130 हो गया था ना आई ये 131 से चले इसका आपको इकाई अंक निकालना है unit digit निकालना तो ये लिखा हुआ है तो ये निकालने के लिए 16 में भाग दीजे कितना से 4 से तो remainder बोलिए तो ये आओ गया 8 का power 1 तो ये इसमें भी 4 से भाग दीजे तो 3 का power 3 कितना 27 27 का कितना तो 8 में से 7 घटाई है तो अंसर हो गया उपवान इसमें कोई दिक्कत है फिर से इकाई अंक निकालने के लिए यूनिट डिजिट पता करने के लिए क्या करते थे पावर के अंतिम 2 अंक में 4 से भाग देके 6 निकालते थे तो पावर का अंतिम 2 अंक कितना है 23 में 4 से भाग देके रिमेंडर बोलिए तहीं हो गया थिरी का पावर थिरी तो थिरी का पावर थिरी कितना 27 लास्ट अंक के वल लिजिए 7, 8 में से 7 घटा कितना 1 इकाई अंक में सिर्फ इकाई अंक से ही मतलब है बाकी से कोई मतलब नहीं चलिए इसका आपको लिख देते हैं चलिए 7 का पावर है कितना 75 पलस अनव पलस 2 का पावर 43 इन्टू 6 का पावर 36 9 का पावर 95 थिरी का पावर 85 चलिए तुरत इसमें 4 से भाग देके सेस बताईए 3 4 से भाग देकर के सेस बताईए अब ही देखे ही कितना है 6 तो 6 का पावर कुछ भी हो 6 से रहता है 4 ऐसा आंख है 0 1 5 6 इसका कुछ भी पावर रखे 0 का 0 1 का पावर कुछ भी रखे 1 5 का 5 6 का कितना? 6 तो इसलिए इसमें तो हमको सोचना ही नहीं है डाइरेक्ट लिख देते हैं कितना? 6 चलिए चार से भाग दिजिए 3 बचेगा चलिए इसमें भी चार से भाग दिजिए 1 बचेगा तो 7 का पावर 3 बोलिए 343 तो 343 का लास्ट डिजिट बोलिए 2 का पावर 3 8 9 का पावर 3 बोलिए 729 37 का कितना? 9 चलिए लास्ट अस्टेप अंसर अब आ जाएगा तो कल्कुलेशन करिए 8 गुना 6 बोलिए 48 का आठ गुना 9 बोलिए 22 का 2 तो 3 प्लस 2 माइनस 3 3 थिरी थिरी कैंसेल अंसर हो गया 2 जो थोड़ा लंबा होगा उसको बना देंगे आज जो भरवली सोचने वाला है तो हम यहीं पर आपको समझा के अंसर लिख दे रहे हैं आप खुद से बना सकते हैं झाउआ गला है, आपको समझा के लिए। झाई मना के लिएक म मरिए जो ओर शेख भी, तो नवच मना देनी तो अंसर इनीया लेक लेगा तो आगे बढ़ते हैं यह पेज समाप्त हो गया अगले पेज में आया जाए यह कोस्टन हमको बताना पड़ेगा इसलिए इस कोस्टन को अगले पेज पर ले चलते हैं चलते हैं चलते हैं पलस एट का पावर फॉट्टी एट बाई सिक्स्टिन का पावर एट्टिन और इसका निकालना है क्या चीज इकाई यंग तो देखा जाए यहां ध्यान दीजिएगा नीचे कितना है तो इबारह में से भी तीन को पहले अलग कर लीजिए तो बोलिए कितना इंटू 312 होता है फॉर इंटू 312 जैसे बारह को लिख दिये थिरी इंटू क्या चीजिए फॉर आई पावर 55 है तो पावर 55 हुआ तो 55 पावर 3 के लिए है कि 4 के लिए है दोनों के लिए है तो इसको हम अलग अलग कर दे रहे हैं अब लिए करें 3 का पावर 55 इन्टू 4 का पावर 55 बाई 3 का पावर 11 पलस 8 का पावर 48 और 16 का पावर 15 नेक्स स्टेप देखिए रुक जाएए तो लिखिएगा अब देखें बेस सेम होता है तो गुना करने में पावर जुडता है और भाग देने में घटता है बेस सेम होता है तो दोनों को मल्टिपलाई करीगा तो पावर क्या होता है एड होता है जुडता है और डिवाइड करीगा तो पावर घटता है तो देखें यहाँ भी बेस 3 है यहाँ भी बेस 3 है तो उपर घटाईए कितना थिरी का पावर बोलिए फॉट्टी फॉर पच्पन में गार नहीं घटेगा चलिए अब बाकी जितना है सब को टू में कनभाट कर लिजे सब को टू में कनभाट कर लिजे ती बोलिए चार का पावर पच्पन है तो दो का पावर एक सो दस गुना हो जाएगा दो से इस सब को भी दो में कनभाख कर लिजे इस दो का कितना पावर आठ तीन तो तीन से इस में गुना करिए तो आड़त आलिस गुना तीन होता है 144 इस दो का कितना पावर चार तो चार से इस में गुना कर लिजे 2 का power कितना 1 step और 3 का power या 1 step अभी लिख देते हैं एक ही बार में सबको calculation कर लेंगे यहाँ भी देखें बेस सेम है तो power घटेगा कि जुडेगा तो घटेगा तो 2 का power 72 अब यहाँ देखा जाए अब direct अब जैसे हम लोग निकालते हैं यहाँ कि उन्हें डिजी टो ऐसे निकालिया तो इसमें क्या करते हैं 4 से भाग दे करके क्या निकालते हैं remainder तो remainder बोलिए 0 remainder 0 तो 0 बचता है तो क्या लिखते थे तब 4 ही लिख दिया जाता है चलिए 4 से भाग देके 6 बताए क्या बचेगा तो चलिए 72 को 4 से डिभाइड करके remainder बताए 0 तो 0 बचेगा तो क्या लिखेगा 4 3 का पावर 4 एक 80 का 2 का पावर 2 4 2 का पावर 4 16 का 6 4 10 10 का last टंग 0 पावर 2 5 5 5 5 6 7 8 9 9 10 10 10 10 10 11 11 11 11 12 12 12 12 12 13 14 15 15 15 12 12 15 16 16 15 16 16 कोश्चन नमबर आई यह 134 1 square, 2 square, 3 square अब टू कितना है तो यह सब तो आसान है चलिए square में जोड़ने का formula क्या होता था तेन का मान बोलिए एन का मान बोलिए पचपन तही हो गया एन into n प्लस 1 और formula होता था 2n प्लस 1 तो पचपन गुना 2, 110 और 1, 111 अब आई होता था 6 हमको के बाद लास्ट डिजिट ने निकालना है तो आईए तीन से कौन कटता है 111 37 times अब दो से इसको कटा दे चली देखिए 5 गुना 8 40 का कितना अब चाहे कोई भी नमबर हो लास्ट में क्या है जीरो अब लास्ट जीरो लिख लिया गया अगला भी उसी तरह का कोस्टन एक खुच से बना सकते हैं और अब आई ये 10 थंक वाला 10 डिजिट चली ये भी समझा देते हैं 1 क्यू से लेके कहा तक है तक क्यू का फॉर्मूला क्या था जोड़ने का N into N plus 1 Y2 का होलस ऐसे था यहां पर देखें लास्ट है 99 99 प्लस 1 करेगा तो कितना 100 और 100 के लास्ट में 0 तो अंसर इसका भी क्या जाएगा जीरो आजाएगा अगला कोस्टन बता दे रहे है कोस्टन नमबर कितना हो गया 136 त्यान हाँ मेरा कट गया कोस्टन दिखाई दे रहा है कोस्टन दिख रहा है त्याह यह पहला जो नमबर है 7654 कोस्टन निकालना है तहाई अंक निकालन ए तो हमको कितना आंक से मतलब होगा त्याहिसका लास्ट टूड़िजिट है 54 अगले नमबर कांटीम दो अंक 30 अगले कांटीम दो अंक और अगले कांटीम दो अंक अब इतना ही को multiply करिए जो दहाई यहां क्यानि 10 जी जाएगा वो अंसर हो जाएगा तो आई यह step first में कितना में कितना से गुना करना है चववन में तेईस से चववन में कितना से तेईस से तो गुना करने का रूल बताते थे बोलिए इसमें पहले दो से की पहले तीन से तीन से तो कितना बार हासिलिया करी वान अब बोलिए इसमें तीन से किये अब इसमें तीन से दो से तीन से और इसमें दो से आगे आगे तीन से और पिछे पिछे तेईस में तीन से कितना 15 और इसमें 2 से जोड़िये 15 और 8 23 आए एक हासिल था अब इधर कुछ भी आता है उससे क्या मतलब मतलब है हमको अंतिम के अंग से? दो अंग से अब आजाई यह step second में तो result आया गया 42 जिसमें multiply करना है अब 87 से तो इसमें केतना से? साज से चली अभी इसमें केतना से? साथ से आईश में 8 से आगे साथ से आफिर पीछे में 8 से तो साथ से गुना करिए 28 आईश में 8 से 16, 28, 16, 44 आए एक हासिल था 45 अब आजाई यह step third में result आगया कितना? 54 इसमें कितना से? 78 से तो बुलिए पहले कितना से? 8 से तो 32 हासिल कितना? 3 इसमें 8 से तो 40 आईश में 28 40 और 28, 68 68 68 और 31 71 अब इधर कुछ भी आता है उससे क्या मतलब है? तो लास्ट रिजल्ट कितना आ गया? इसमें 10th डिजिट बताईए तो फाइनल अंसर हो गया ती आपको जो multiply करने का rule बताते हैं उस पे आधारित है multiply करने का जो नियम बताते हैं उससे related है अर्चुकी दहाई अंक यानि 10th डिजिट निकालना है तो आपको मतलब है अंतिम के अंक से? दो अंक से मतलब लिक्ली अगया देखिए हमको 53 से मल्टिप्लाई करना है तब बोलिए पहले 5 से की पहले 3 से तो इसमें 3 से मल्टिप्लाई करिए कितना हासिलिया करी कितना हुआ अभी थिरी को स्टेप बाई जीधर बढ़ाते जाए तो इस थिरी आजाएगा यहां पर अभी आपर क्या आजाएगा तो इस हो गिया बीस और नौ उन्तिस यह गुना करिए आई गुना करिए बीस तो दोनों को जोड़िये उन्तिस हासिल एक था तीस अब देखे इसको स्टेप बाई जीधर बढ़ाते जाए अब यहां तीन आजाएगा यहां क्या आजाएगा होगा पांस है पचीस और तीन हासिल था इसी से यह रिलेटेड है इसी से यह रिलेटेड है तो आईए अगले कोस्टन की और बढ़ते हैं अगला में निकालना है यह काई अंखीन निकालना है कुस्टन नमर 137 अववान से शुरू है और कहां तक है अंडेट तक इसको भी बना देते हैं कुस्टन च्रफ और तक है और देते हैं यह कि बना देते हैं कि अरफ बना देते हैं यह रहीं कि दुरू हैं झाल झाल चलिए लिख लिया गए तो देखिए 4 और 9 4 और 9 दो ऐसा डिजिट है जिसका अंक दो ही बार में रीपट करता था सुरू में बताते है 4 का पावर एक बोलिये पावर 2 बोलिये 16 का कितना 6 4 का पावर 3 बोलिये 64 का 4 चार का पावर चार जानते हैं कितना होता है 256 256 का क्या चीज़ तो देखिए दोहीं तरह कन आ रहा है एक फोर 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 आएगा एक 6 6 ओड नमबर में क्या आ रहा है 4 आई भे नमबर रख रहे हैं तो 6 तो उसी तरह इसमें भी आएगा तो आई चार का पावर एक लास्ट अंग बोलिए इसको जोड़ना नहीं है फिर से इसका क्या निकालना है यह उन्नी डिजिट केवल अंतिम एक अंक इसका बताना है तो यह हो जाएगा आपको 4 इसका लास्ट अंग बोलिए 6 अगले का फोर फिर अगले का 6 इस तरह से टोटल केवल नंबर है 100 गो तो यह बोली दो दो का पियर केवल बनेगा 50 गो पियर बनेगा अज जो भी पियर बन राई इसका जोगफल तो देखिए तरही सब को जोड़िएगा तो लास्ट में क्या बचेगा जीरो और यही हमारा अंसर हो लास्ट में क्या बनेगा लेक्लियर गया बोलिये कितना बार लिखे पहला बार क्या लिखे फास्ट पोजिशन पर वान सेकेंड पर दी थार्ड सी, फोर, फिर फाईब, सीख, सेवन, एट, नाइब, टेन, एलेवन, टुवेल, के गो नंबर लिखे बार रगो तो एलेवन्थ प्लेस पर क्या आया सी, टेंथ प्लेस पर बी, नाइन्थ प्लेस पर ए, ट्वेल्थ पर अब हम आपसे पूछे कि 500 प्लेस पर कौन आएगा 500 अंग या लेटर कौन होगा ऐसे पहला पर A है दूसरा पर B है इस तरह 500 ऐसा लिखे तो क्या आएगा A आएगा कि B आएगा कि C आएगा कि D आएगा यह कैसे पता चलेगा हाँ तो रिपीट कर रहा है के बार में तो तुरत 500 में 4 से भाग देंगे अब पता लगाएंगा रिमेंडर का सेस का पता लगाएंगे तो ही बोलिए 4 से पूरा पूरा कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा तो रिमेंडर क्या बचेगा जीरो यानि एकदम अंतिम तक लास्ट होगा यानि सबसे लास्ट में क्या आएगा और वहीं यहाँ परियादी 500 हम टू लिख देते तब 502 लिख देते तब रिमेंडर क्या बच जाता रिमेंडर बच जाता दो तब दूसरा लेटर आता पहला लेटर A दूसरा लेटर B तो इसमें B आता झाल आता लेटर B चली इस सारे नंबर को क्या किया गया है जोड़ा गया है इस सब को एड़ किया गया है यहां क्या लिखा हुआ है प्लस इसको के ऐसा ऐसा के गुर नंबर को जोड़ा गया है 467 इस सब को जोड़ने के बाद जो नंबर आएगा उसका लास्ट डिजिट कितना होगा यह आपको बताना है तो पहले देखे पेर कितना का बन रहा है चार का पेर चार्चर का बन रहा है न पर देख पेर का मान बोली है तो कितना 13 हा थे 3-4-5-12 और 1 कितना 13 अब आप क्या करेए कि की आतना बार में रिपीट कर रहा है चार बार में तो थ्टोड़ा सा आप हमको रफ करना पड़ेगा चार से भाग दे करके हमको रिमेंडर बताईए तही हो गया 44, 44 घटेगा 27, तो कितना टाइम्स, 6 टाइम्स, आई हो जाएगा 3, तो ऐसा ऐसा पियर 13, 13 का पियर के गो बनेगा, यह बताईए, एक सो सोलग गो पियर बनेगा, अब पालस, तीन को टर्म और अभी रह जाएगा, यह पियर बनने के बाद, कौन कौन तीन को टर्म रह जाएगा, तीन, चार, पांच, इतना बात को समझा गया, कि नहीं समझा गया, चलिए फिर से देखिए, यह बोलिए, के गो टोटल लिखे हैं, बोलिए, गिनिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस गो लिखे, अब हम कौन रूल से इसको बनाना है, तो दस में चार से भाग दे दीजे, से से कितना बचिए है, दो, तही पियर के गो बनेगा, दो गो, तो देखिए, एक पियर, फिर ये बन गो आपको, दूसरा पियर, तो दो गो पियर बना, और उसके अलावद के गो नंबर एक्स्ट्रा रह गया, दो गो नमबर एक्स्टा रह गया ठीक उसी तरह इसमें पेर के गो बना 116 गो और तीन गो नमबर और अभी एक्स्टा बच गया जो पेर में सामिल नहीं है वो पेर नहीं बना सका है अब बोलिए जिसमें एक पेर का जोगफल यानि सम कितना है एक पियर का जोगफल कितना है तेरा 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 जोड़ना है कितना बार एक सो स्वल्ला बार तेही हो गया तेरा गुना इतना और पलस और आए थिरी पलस फोर पलस फाइव अब आपको निकालना था कौन अंक यूनि डिजिट अंति में हम इसे पुरा का जोगफल भी निकाल सकते हैं तो आएए शिक्स इंटू थिरी बोलिए आँ छे गुना तीन बोलिए अठार का कितना आठ आठ और तीन इग्यारा इग्यारा और चार पंदरा पांच तो लास्ट तलां को गयाओ शीнов झाल झाल